जय जय श्री राधे कृष्ण। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, सेवक का सादर प्रणाम। दोस्तों, मैंने थंबनेल में भी बताया, आपको चौंकाने वाली बात है। मैंने अपने प्रत्येक पोस्टों के माध्यम से आपके जीवन में शांति, प्रेम, आनंद और मोक्ष मार्ग को सहज बनाने के लिए ही समर्पण भाव ही बांटा है, जिसे आपने लाइक अनलाइक अथवा धन प्राप्ति का मार्ग समझकर ठुकरा दिया है, अभी तक समर्पण नहीं किया है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं कि मैं कोई किताबी ज्ञान नहीं बल्कि केवल उसी भावपूर्ण अनुभव को बांटता हूं जो कि भगवान को गुरु मानते हुए मानव जीवन के सर्वश्रेष्ठ सेवा मार्ग पर चलाने की प्रार्थना करने के पश्चात भी भगवान के द्वारा लगभग 4 वर्षों तक व्यापक रूप से अनुभव प्रदान करने के पश्चात भी लगभग 8 वर्षों तक Sharnagati की समीक्षा करता रहा, Sharnagati के महत्व को जानने का प्रयास करता रहा और प्रयोग भी करता रहा। आज कई वर्षों के प्रयोग और अनुभवों के बाद ही आपको निष्पक्ष भाव से समर्पण करने की प्रेरणा देता हूँ, जिसके प्रभाव से Sharnagati की प्रारंभिक अवस्था में ही मन की शांति तो सहज ही मिल जाती है, फिर भी आप इग्नोर करते रहें। केवल वही भाई बहन समर्थन देते रहें जो पहले से ही शरणागत थे, जिन पर भगवत कृपा पहले से ही हो चुकी थी। यही अवस्था है माया के द्वारा हम सभी को ठगने की। प्लीज प्लीज माया के द्वारा और मत ठगाइए। एक बार निष्पक्ष भाव से जल अर्पण के साथ समर्पण का संकल्प करके तो देखिए, समय केवल 2 मिनट ही लगेगा। भगवान 10-20 नहीं बल्कि एक ही है, केवल रूप अनेक हैं। प्रातः स्नान के बाद जल अर्पण के साथ श्री भगवान को यह भाव एक बार जरूर अर्पण कीजिए। हे भगवान, हे जगदीश्वर, हे विधाता, आप जो भी हैं जैसे भी हैं, अब इस जीवन नैया की पतवार आपके हाथों में सौंपता हूँ, मुझे अब आप ही संभालिए। हे दीनदयाल, शरणागत की रक्षा कीजिए, मुझे अपनी Sharnagati प्रदान कीजिए, मैं आपकी शरण में आया हूँ नाथ। ऐसा करने के पश्चात यदि फिर भी आपको मन की शांति पाने का अनुभव न हो, भगवत कृपाओं का अनुभव चाहे हो या न हो, तो सप्ताह महीने के बाद कमेंट के माध्यम से मुझे अवश्य बताइएगा। भगवान निष्ठुर नहीं, कमी केवल हमारे भाव में होता है। कभी निराश मत होना, आपका सेवक सदैव आपके साथ है, क्योंकि मेरे जीवन का मूल धर्म आपकी सेवा ही है। मेरा विश्वास कीजिए, मैं कई वर्षों तक केवल इसी बात पर रोता रहा कि श्री भगवान ने मुझ पर ऐसी ही कृपाएं मुझ पर ही क्यों की, सब पर क्यों नहीं करते हैं।
वैसे तो चाहे हिंदू हो या मुसलमान, सभी के जीवन में भगवत कृपाओं का अनुभव अवश्य होता है, परंतु समर्पण के बिना भगवान की अनमोल और वास्तविक कृपा से वंचित ही रहते हैं। जब कारण अच्छे से जाना तभी यह भाव बांटने के लिए सोशल मीडिया पर आना शुरू किया। आपकी विश्वसनीयता के लिए बता दूं कि दुखद परिस्थितियां मेरे जीवन में भी आती जाती हैं, परंतु मुझे याद भी नहीं है कि किसी दुख से रोए कितने साल हो गए हैं, शायद बचपन में। परंतु भगवत प्रेम, आनंद और किसी को रोता देखकर कब रो पड़ूं इसकी कोई गारंटी नहीं है। यदि मन से जुड़ी कोई भी उलझन, शंका व संदेह हो तो अवश्य बताइएगा। सादर सहित प्रणाम। जय श्री हरि।